हेलो फ्रेंड्स, VB Garden में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है कि आप कौन-कौन से प्लांट इस समय नर्सरी से ले सकते हैं, मैंने भी कुछ प्लांट लिए हैं, वही शेयर करूंगी आपसे इस वीडियो में। तो इन दिनों ये प्लांट जो है बहुत ही आसानी से और अच्छी कंडीशन में डेवलप प्लांट आपको नर्सरी पर मिल जाते हैं। सभी के नेम प्राइस इस वीडियो में शेयर करूँगी। तो आइए देखते हैं कौन कौन से हैं वो प्लांट जो आप इस समय ले सकते हैं नर्सरी से। तो सबसे पहला प्लांट है देखिए इम्पेशेंस। तो इम्पेशेंस आपको इन दिनों बहुत ही आसानी से नर्सरी पर मिल जाता है। कभी-कभी गमले में लगा हुआ या कभी-कभी पॉली बैग में लगा हुआ आपको चालीस पचास से लेके साठ रुपये तक नर्सरी पर मिल जाता है। और देखिए मैंने भी ये प्लांट लिया है और ये मुझे चालीस चालीस रुपये के मिले हैं। और कभी-कभी ये सस्ते मिल जाते हैं, कभी दस बीस रुपये ऊपर भी हो जाता है। तो इन दिनों ये बहुत ही अच्छी कंडीशन में नर्सरी पर मिलते हैं, तो इनको आप ले सकते हैं। बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग ये करते हैं सर्दी के दिनों में। नेक्स्ट प्लांट है देखिए Begonia. Begonia भी एक बहुत ही खूबसूरत सा प्लांट है। कभी गमले में लगा हुआ मिल जाता है, कभी कभी ये पॉली बैग में लगा हुआ मिल जाता है। चालीस रुपये इसका जो प्राइस है, स्टार्टिंग प्राइस होता है, और कभी इसका जो प्राइस है पचास रुपये भी मिलता है, डिपेंड करता है नर्सरी पर। इसमें कलर आपको बहुत सारे मिल जाएंगे। और देखिए मैंने भी ये दो प्लांट लिए हैं, तो ये भी जो है बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करता है, कटिंग से भी लग जाता है। आप एक प्लांट ले आइए तो इसकी छोटी-छोटी जो कटिंग होती है, जो नीचे से इसकी ग्रोथ न्यू आती है, उसको लेके आप इसके न्यू प्लांट भी बना सकते हैं। तो देखिए बहुत ही खूबसूरत सा ये प्लांट होता है, छोटे गमले में चल जाता है। आप इसको hanging basket में भी लगा सकते हैं। जैसे जैसे आगे सर्दी बढ़ती जाएगी तो इसमें बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग होती है। और इसको आप दो घंटे की या तीन घंटे की धूप में रखिए। प्लांट है देखिए ये Kalanchoe का है। तो Kalanchoe में आपको बहुत सारे कलर मिल जाएंगे। और देखिए मैंने ये पीला रंग लिया है। छोटे से गमले में जो दो या तीन इंच का जो गमला होगा उसमें ये लगा हुआ है। और ये मुझे आ, मिला है एट्टी या हंड्रेड रुपीज़ में ये मुझे मिला है। तो इस तरह का छोटा प्लांट लेंगे तो कम प्राइस में मिलता है। जैसे ही इसका साइज़ बड़ा होता है प्लांट का तो फिर जो इसका प्राइस है वो भी बढ़ जाता है। तो Kalanchoe भी इस समय आपको नर्सरी पर बहुत ही आसानी से मिल जाते हैं। प्राइस जो है डिपेंड करता है नर्सरी पर, कभी ज़्यादा भी मिल जाता है, कभी कम भी मिलता है। जो प्लांट है देखिए ये मैंने लिया है, तो देखिए ये गुलाब का प्लांट है। तो अगर आप चाहते हैं अपने गार्डन में गुलाब, डिफरेंट टाइप के गुलाब होते हैं, जैसे देसी इंग्लिश गुलाब होते हैं और साथ में बटन Rose होते हैं, कश्मीरी गुलाब होते हैं, तो जो आपको अच्छा लेके ले सकते हैं। और देखिए ये मेरा जो कट फ्लावर वाला है ये मुझे वन फिफ्टी का मिला है। तो उसके बाद देखिए मैंने एक और गुलाब की टाइप ली है, दोनों ये गमले में ही लगे हुए हैं। और इसमें देखिए ये मुझे हंड्रेड का मिला है और काफ़ी पुराना सा भी लग रहा है, ये डेवलप प्लांट लग रहा है। और इसमें देखिए एक पीला सा फूल भी खिला हुआ है। तो इस तरह के प्लांट आप ले सकते हैं इन दिनों अच्छी क्वांटिटी में और जो है काफ़ी डेवलप प्लांट नर्सरी पर होते हैं, क्योंकि इस समय सीज़न होता है गुलाब का। तो गुलाब के आप जितने चाहे या जितने अलग अलग टाइप के चाहे तो गुलाब नर्सरी से ले सकते हैं। प्राइस डिपेंड करता है नर्सरी पर और किस तरह की टाइप आप ले रहे हैं। ये देखिए, ये साइक्लामैन का प्लांट है, ये भी इन दिनों नर्सरी पर बहुत ही आसानी से मिल जाता है। प्राइस इसका जो है 150 या 200 से स्टार्ट होके 250 तक रहता है। कलर इसमें आपको बहुत सारे मिल जाएंगे और जिनके घरों में धूप नहीं आती है उनके लिए ये बेस्ट प्लांट है। और क्योंकि इसको धूप नहीं चाहिए होती है, अच्छी ब्राइट लाइट या इंडोर के लिए अगर कोई फ्लावरिंग प्लांट चाहते हैं तो इसको आप ले सकते हैं। नेक्स्ट प्लांट देखिए क्राइसेंथेमम है और इन दिनों अगर चाहो तो आप क्राइसेंथेमम के डिफरेंट कलर के जो प्लांट हैं आपको बहुत ही कम प्राइस में नर्सरी पर मिल जाते हैं। ट्वेंटी रुपीज़ से लेके थर्टी रुपीज़ तक इनका जो प्राइस है रहते हैं। जो नॉर्मल टाइप्स होती हैं, जो थोड़ी डॉर्फ वैरायटी होती है वो को थोड़ी सी कॉस्टली रहती है, साठ सत्तर रुपये से लेके सौ रुपये तक प्लांट मिलता है। मगर आप कोई परमानेंट प्लांट चाहते हैं क्राइसेंथेमम का तो आप जो नॉर्मल टाइप होती है डिफरेंट कलर में आपको मिल जाएंगे। इसमें टाल वैरायटी भी होती है, थोड़ी सी जो छोटे प्लांट वो भी होते हैं। तो इस तरह के लेके आप डिफरेंट कलर के अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं और परमानेंट होते हैं ये प्लांट और पूरी विंटर फ्लावरिंग भी करेंगे और पूरा साल ये बने भी रहते हैं। तो नेक्स्ट सीज़न जैसे ही अक्टूबर नवंबर आएगा तो फिर से इनमें फ्लावरिंग होगी। तो इनके आप चाहो तो जितने मर्जी चाहो कलर अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। तो देखिए ये भी प्लांट मैंने इसी सीज़न लिए हैं और बहुत ही अच्छे से ये फ्लावरिंग भी करते हैं। तो इस तरह के प्लांट आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं, डिफरेंट कलर में, डिफरेंट पैटर्न में अच्छी फ्लावरिंग करते हैं ये और साथ में बहुत दिनों तक प्लांट में भी बने रहते हैं और कम केयर में भी ये चलते हैं। नेक्स्ट प्लांट जो आप इस समय नर्सरी से ले सकते हैं और देखिए मैंने भी ली हैं और ये प्लांट आपको पंद्रह बीस रुपये का नर्सरी पर आसानी से डिफरेंट कलर में मिल जाते हैं। और इनको जब भी आप लाएँ नर्सरी से तो वेल ड्रेन मिट्टी में ग्रो कीजिए और साथ में जो है इनको अच्छी खाद स्टार्टिंग में ही जब आप प्लांट गमले में लगाते हैं तो अच्छी खाद डाल के फिर आप प्लांट को लगाइए तो फिर बार बार खाद देने की ज़रूरत नहीं रहती है। और ये कभी कभी आपको पॉली बैग में लगे हुए ही ज़्यादा ये मिलते हैं, जहाँ कभी कभी गमले में लगे हुए मिलते हैं। तो नेक्स्ट प्लांट जो आप इस समय नर्सरी से ले सकते हैं तो देखिए ये गजानिया के प्लांट है। गजानिया इन दिनों बहुत ही नर्सरी पर मिलता है, डिफरेंट कलर के इसके आपको फ्लावर प्लांट मिल जाएंगे। प्राइस इसका भी ज़्यादा नहीं रहता है, वही पंद्रह बीस रुपये से लेके पच्चीस रुपये तक इसका जो प्राइस है नर्सरी पर रहता है। और इसके जो फूल हैं काफ़ी बड़े बड़े साइज़ के रहते हैं। तो इसको आप छः इंच के गमले में अगर एक प्लांट लगाना तो छः इंच के गमले में लगाइए, या जो आठ इंच के गमले में लगाइए। अगर दो प्लांट लगाना है तो इस फिर इसको दस इंच का गमला चाहिए होता है। फिर ये क्योंकि ये ज़्यादा गोलाई में फैलते हैं प्लांट, तो ये भी प्लांट आप ले सकते हैं। ये भी काफ़ी लंबे समय तक और ज़्यादा क्वांटिटी में इनमें फूल आते हैं, इनको भी धूप चाहिए होती है अच्छे से। नेक्स्ट प्लांट है देखिए कुछ जाफरी के प्लांट मैंने लिए हैं जो छोटी छोटी हाइट के ही रहते हैं, रेड कलर के जो Marigold होते हैं। तो ये भी काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में फ्लावरिंग करते हैं। प्राइस बहुत ही कम दस रुपये ही रहता है, चाहे कोई भी Marigold का या गेंदा का प्लांट हो, और ये जाफरी जो टाइप है तो इनको भी आप ले सकते हैं। इन दिनों बहुत ही ज़्यादा क्वान्टिटी में फूल देते हैं और hanging basket में या छोटे गमले के लिए अच्छे होते हैं और जब इनके फूल सूख जाते हैं तो आप उनको जो है एज ए सीड भी ग्रो कर सकते हैं। और देखिए इस तरह के भी प्लांट इन दिनों नर्सरी पर मिलते हैं जिनका जो कलर है क्रीमिश शेड में होता है। तो इस तरह के भी प्लांट आप ले सकते हैं। तो नेक्स्ट देखिए कुछ जो है मैंने लिए हैं जो फंगी साइड पाउडर है, देखिए ये पचास रुपये का पैकेट मुझे मिला है। तो इस तरह का भी सामान आप ले सकते हैं इन दिनों। देखिए कुछ जो मैंने गुलाब के लिए लिया है, जो गुलाब बूस्टर होता है, गुलाब में इसको अगर डालेंगे तो उसमें अच्छी फ्लावरिंग होती है। तो उसके बाद देखिए ये नीम खली है। तो जब आप मिट्टी बनाते हैं सर्दियों के प्लांट की तो उनमें आप ये फर्टिलाइज़र यूज़ कर सकते हैं। ये नर्सरी पर आपको आधा किलो पैकेट है चालीस या पचास रुपये का या तीस रुपये का मिल जाता है। और देखिए ये बोन मील है। तो ये सारे फर्टिलाइज़र आप यूज़ कर सकते हैं जब आप सर्दियों के प्लांट की मिट्टी बनाते हैं। तो तो फ्रेंड्स ये थे कुछ आज प्लांट जो मैंने नर्सरी से लिए हैं और इस तरह के प्लांट की शॉपिंग आप इन दिनों आसानी से जो है कर सकते हैं। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगेगा तो उसको लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को SBRIBE कीजिएगा। तो thank you friends video को देखने के लिए। वीडियो आपको कैसा लगा comment करके ज़रूर बताइएगा। और फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय, हैप्पी GARDEN.